दोस्तों PFMS पोर्टल पर agency cash book नामक एक बहुत ही बेहतरीन फीचर दिया गया है। इस फीचर की सहायता से आप अपने विद्यालय द्वारा किए गए खर्च का डिटेल देख सकते हैं। इसमें आप चेक कर सकते हैं कि किस तारीख को किस वेंडर को कितनी राशि आपने ट्रांजैक्शन किए हैं। तो चलिए दोस्तों, आगे वीडियो में मैं आपको बताता हूं कि आप cash Book को कैसे चेक कर सकते हैं। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं satyadev gandharv और आप देख रहे हैं SD online shala। दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको PFMS portal को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो लॉगिन पेज कुछ इस तरह से ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको लॉगिन होने के लिए अपना यूज़र नेम और पासवर्ड फिल करके लॉगिन हो जाना है। यहाँ पे आपको ऑपरेटर आईडी से लॉगिन होना है दोस्तों। तो चलिए हम यहाँ पे लॉगिन हो जाते हैं। ऑपरेटर आईडी से लॉगिन होने के पश्चात लेफ्ट हैंड साइड में आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, जिसमें से आपको रिपोर्ट्स पे क्लिक करना है। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं दोस्तों, आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है रिपोर्ट्स पे। रिपोर्ट्स पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह से ग्रीन पट्टी में आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, जैसे कि होम है, it, T S A two point zero, S N A, expenditure, monitoring, e payment, D B T, others, C N A. तो आपको जाना है मॉनिटरिंग पे। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। मॉनिटरिंग पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो सेकेंड नंबर का ऑप्शन आपको मिलेगा M zero four agency cash book, इसी पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद ये इस तरह से ओपन हो जाएंगे। तो यहाँ पे आपको कुछ जानकारी फिल करना है, जैसे कि पहला है स्कीम नेम। तो चलिए यहाँ पे मैं स्कीम नेम सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो स्कीम है हमारा C T nine C T Samagra Shiksha seven nine seven nine. फिर है ट्रांजैक्शन टाइप, तो यहाँ पे फिलहाल अभी ऑल है। चलिए चेक करते हैं कि इसमें और कौन से ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसमें है एडवांस, ट्रांसफ़र, ऑल। तो हम ऑल पे ही रहने देते हैं, स्टेटस भी ऑल रहने देते हैं। फिर महत्वपूर्ण ऑप्शन है फ्रॉम डेट टू डेट, मतलब आप किस डेट से किस डेट तक अपना cash Book देखना चाहते हैं वो डेट आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। तो मैं चूंकि यहाँ पे यही डेट रहने देता हूँ, एक चार दो हज़ार बाईस से ग्यारह बारह दो हज़ार बाईस तक। इसके बाद है figures in actuals, thousands, lakhs, crores. तो आप राशि को किस में देखना चाहते हैं, तो मैं एक्चुअल पे रहने देता हूँ। इसके बाद आपको व्यू रिपोर्ट पे क्लिक कर देना है। व्यू रिपोर्ट पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरह से प्रोसेसिंग लेगा और प्रोसेसिंग लेने के पश्चात आपका cash Book कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे कॉलम्स बने हुए हैं। पहला कॉलम में है ट्रांजैक्शन टाइप एक्सपेंडिचर, सेकेंड है सैंक्शन नंबर, थर्ड है डेट, फिर है स्टेटस अप्रूव्ड है कि पेंडिंग है, यहाँ से देख सकते हैं। चेक नंबर है, एजेंसी नेम, मतलब आपने किस वेंडर को राशि ट्रांजैक्शन किए हैं उसका नाम यहाँ पे शो होगा। नेक्स्ट है प्रोजेक्ट नेम, इसके बाद है कंपोनेंट नेम, आपने किस मद के तहत राशि ट्रांजैक्शन किए हैं वो शो होगा। और लास्ट कॉलम में है अमाउंट, तो यहाँ से आप अमाउंट वगैरह, डेट, ये सब कुछ चेक कर सकते हैं। तो इस तरह बड़ी आसानी से आप agency cash Book की सहायता से अपने विद्यालय द्वारा किए गए खर्च को देख सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल में पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।